तो जोधपुर में जो हिंसा हुई है उसकी शुरुआत झंडा लगाने को लेकर हुई थी। स्वतंत्रता सेनानी बाल मुकुंद बिस्सा की मूर्ति पर पहले भगवा झंडा लगाया गया, उसके बाद उस पर हरा झंडा लगाने की कोशिश हुई। आज सुबह जब एक बार फिर हिंसा हुई तब प्रशासन की तरफ से यह फैसला हुआ कि यहां पर तिरंगा झंडा लगा दिया जाए और शांति की अपील भी की गई प्रशासन की तरफ से ये तिरंगा झंडा इस मूर्ति पर लगाने के बाद से। तो प्रशासन ने ये जो कार्रवाई की ये आखिर इतना लेट क्यों की? तिरंगा झंडा शायद कल रात को ही लगा दिया गया होता तो बेहतर रहता।
बिल्कुल, और देखिए इसलिए एबीपी न्यूज़ लगातार सवाल उठा रहा है। रात में हिंसा हुई तो रात में ही तिरंगा क्यों नहीं लगाया गया? रात में हिंसा हुई तो बाद में सुबह भीड़ को जमा होने की, नमाज अदा करने की इजाजत क्यों दी गई? दो गुटों में तनाव था तो सुरक्षा के इंतजाम प्रॉपर क्यों नहीं किए गए? मुख्यमंत्री गहलोत के गृह जिले में हिंसा कैसे हो गई और लगातार हिंसा कैसे जारी है? करौली में हुई हिंसा से सबक क्यों नहीं सीखा? पिछले 18 घंटे में तीसरी घटना कैसे हो गई लगातार हिंसा की? ये लगातार एबीपी न्यूज़ सवाल उठा रहा है और इन सवालों के जवाब स्थानीय सरकार को, स्थानीय प्रशासन को देने होंगे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।